नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर एक नए वीडियो के साथ मैं हूं जीत जायसवाल, आप देख रहे हैं टारगेट is possible. दोस्तों, आप सभी को पता होगा कि सीएससी के माध्यम से जल्द ही आधार यूसीएल का काम शुरू होने वाला है। अगर आपने अभी तक आधार यूसीएल योजना के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन नहीं किया है तो आपको भी आधार यूसीएल का काम नहीं मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों आधार यूसीएल में काम करने का मौका केवल ऐसे वीएलई जो कि बीसी का काम करते हैं उनको मिलेगा। अगर आपके पास बीसी कोड है तो आप लोग भी जल्द से जल्द इसके लिए आवेदन कर दें। ऐसे यूजर्स जिन्होंने आधार यूसीएल के लिए सीएससी के माध्यम से अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लिया है, वे लोग कैसे चेक करेंगे कि क्या उनका क्रेडेंशियल फाइल बन गया है या नहीं बना है, इसके संबंधित मैं इस वीडियो में पूरा प्रोसेस आप लोगों को बताऊंगा। अगर आपने आधार यूसीएल के लिए सीएससी के माध्यम से रजिस्ट्रेशन किया होगा उसके बाद ही आपका डिटेल यहाँ पे शो होगा, अगर नहीं किया होगा तो आपका नहीं शो होगा। अगर आप किसी और कंपनी के साथ जुड़ के काम कर रहे हैं आधार कार्ड सेंटर में या फिर आधार यूसीएल में या फिर किसी भी आधार सॉफ्टवेयर पे और आपका आधार क्रेडेंशियल बना हुआ है तो भी आप लोग यहाँ पे डायरेक्टली चेक कर सकते हैं कि क्या आपका क्रेडेंशियल एक्टिव है या फिर इनएक्टिव है। इसी के संबंधित मैं पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूँ। ऐसे यूजर्स जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को आ जाना है gadgets update Hindi dot com की ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहां पे मैंने स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी आप लोगों को दे रखी है। जैसे ही आप लोग नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आधार यूसीएल के संबंधित एक आर्टिकल मिलेगा, जहाँ पे बताया गया है how to check Aadhaar UCL credential file create. आप लोगों को इस वाले लिंक पे क्लिक कर लेना होगा। जैसे ही आप लोग इस पोस्ट पे क्लिक करेंगे नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। आधार यूसीएल के संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी दी हुई है जिसे आप लोगों को पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप लोग इस आर्टिकल को मन से नहीं पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं आप लोग भी सफलतापूर्वक आधार यूसीएल में क्रेडेंशियल बना है या नहीं बना है इसकी जानकारी नहीं ले पाएंगे। तो यहाँ पे इस योजना के संबंधित कुछ जानकारी दी हुई है, सबसे पहले आप लोग इसे एक बार पढ़ लीजिए। यहाँ पे बताया गया है कि आधार यूसीएल या फिर आधार डाटा में सुधार करने का प्रोसेस जल्द ही शुरू होने वाला है। वहीं दोस्तों आधार यूसीएल के लिए रजिस्ट्रेशन भी शुरू हो चुका है। अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर दिया है तो आगे क्या करना होगा और क्या क्रैडेंशियल फाइल क्रिएट हुआ है या नहीं हुआ है लोग कैसे चेक करेंगे, नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। यहाँ पे कुछ जानकारी आपको मिलेगी। यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, मैं दो वेबसाइट यहाँ पे दिया हूँ आधार क्रेडेंशियल चेक करने के लिए, एक Aadhaar credential file status portal number one और नीचे मैंने टू दिया है। कैसे चेक करना है उसके भी संबंधित मैंने पूरी जानकारी इस आर्टिकल में दे रखी है। यहाँ पे देखेंगे आप लोग कि आप लोगों को सीफी नंबर देने की आवश्यकता है और मोबाइल नंबर। दोस्तों यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे वही लोग अपना चेक कर पाएंगे जिनके पास सीफी सर्टिफिकेट नंबर हो, और जब आप सीफी सर्टिफिकेट के लिए या फिर N E S I T में आवेदन करते समय आपने जो मोबाइल नंबर दिया गया था वे मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए, उसके बाद ही आप लोग अपना क्रेडेंशियल फाइल चेक कर पाएंगे। अगर आप लोगों को पता नहीं है कि सीफी सर्टिफिकेट क्या होता है तो इसके भी संबंधित मैंने ऑलरेडी वीडियो या फिर आर्टिकल इस वेबसाइट पे उपलब्ध करा दिया है, आप लोग लिस्ट में जाके देख सकते हैं। अगर आप लोगों को अगर आप लोगों का अभी तक आधार एग्जाम का जो सर्टिफिकेट होता है सीफी सर्टिफिकेट नहीं बना है, कैसे बनाना है, इसके भी संबंधित अगर आप लोगों को जानकारी लेनी हो तो वीडियो के माध्यम से कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे वेबसाइट पे क्लिक करके आप लोगों को दिखा देता हूँ कि कैसे कहाँ क्या करना है। तो मैं सेकंड वाले वेबसाइट को ओपन करता हूँ। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे इसका लिंक दिखाई देगा। यहाँ पे आप लोगों को सर्टिफिकेट नंबर टाइप कर देना है और सर्टिफिकेट नंबर टाइप करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे मोबाइल नंबर टाइप कर देना है और सबमिट पे क्लिक कर देना है। दोस्तों फिलहाल में मैंने अभी आधार यूसीएल के लिए आवेदन नहीं किया है, तो मेरे पास यहाँ पे सीफी नंबर भी है, मैं चाहूँ तो यहाँ पे चेक करके दिखा दूंगा, लेकिन मेरा है नहीं तो मैं यहाँ पे स्टेटस नहीं चेक कर पाऊँगा। अगर आपका क्रेडेंशियल बन गया हो तो आप लोग कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा कि आपका क्रेडेंशियल बना है या नहीं बना है। तो दोस्तों ये थी प्रोसेस आपको क्रेडेंशियल चेक करने के लिए। इसके संबंधित और भी कोई जानकारी या फिर मन में आपके कोई भी सवाल या फिर सुझाव हो तो यहाँ पे डायरेक्टली कमेंट करके बता सकते हैं, पूछ सकते हैं। यहाँ पे देखिए आप लोगों को कमेंट करने का ऑप्शन भी दिया गया है, यहाँ पे आप लोग कमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों को कमेंट कर देना है जो भी समस्या हो। साथ ही साथ gadgets update Hindi dot com पे फेसबुक का जो पेज है उसे आप लोगों को फॉलो कर लेना है। तो इस जानकारी में इतना ही। सो थैंक्स, जय हिंद, वंदे मातरम।